हेलो दोस्तों, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. I hope आप बहुत अच्छे से पेपर दे रहे हो। पहले आपने बायोकेम दिया, फिर फिजिक्स इको दिया, अब आपकी बारी है किसकी? DCM की। DCM में बीच बीच में MTS Major Test Series, इसका मेजर नंबर आपके थ्री, और आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं आपके मेजर नंबर थ्री के BOTANY के सॉल्यूशन को। I hope आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, because आपके सारे कॉन्सेप्ट जो हैं, सारा पेपर जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड था, NEET लेवल का था। I hope सारे के सारे क्वेश्चन आपके सही हुए होंगे। फिर भी कोई कहीं गलती से एक दो क्वेश्चन में आपके मिस्टेक हो गई है तो उसको अपन इस सॉल्यूशन के जरिए अपन बेटा क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। चलो बढ़ते हैं अपन फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, और फर्स्ट क्वेश्चन है आपका 151, और ये 151 क्वेश्चन जो है वो बेटा आपके लिया गया है कहाँ, सेल डिवीजन से। देखो आपके क्या कह रहे हैं, which of the event listed below, यानी कि आपके क्या है, इवेंट का पूछ रहा है कि कौन सा इवेंट जो है, which of the event listed below is not observed during mitosis, यानी कि आपके इनमें से कौन सा जो आपके क्या है फिनोमिना है, कौन सा इवेंट जो है वो आपके समसूत्री विभाजन के समय माइटोसिस के दौरान आपके नहीं होता है। तो सबसे पहला दिया हुआ है क्रोमेटिन कंडेंसेशन, यानी कि क्रोमेटिन का संघनन। बिल्कुल आपके क्रोमेटिन का संघनन माइटोसिस में होता है, प्रोफेज के एंड तक आपके कंप्लीट हो जाता है, और कंडेंसेशन कंप्लीट होके मेटाफेज में जो क्रोमोसोम होता है वो थिकेस्ट होता है और स्मॉलेस्ट होता है। इसीलिए अगर आपको क्रोमोसोम की स्टडी करनी है, क्रोमोसोम की मॉर्फोलॉजी की स्टडी करनी है, तो उसके लिए Best फेज जो होती है वो आपके कौन सी होती है, मेटाफेज। तो यहाँ क्रोमोसोम का कंडेंसेशन होता है। फिर है movement of centrioles to opposite pole, बिल्कुल आपके क्या है, सेंट्रियोल्स जो हैं वो अपोजिट पोल की तरफ आपके मूव करती हैं, कौन सी फेज में, प्रोफेज में, तो ये भी सही है। स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर, भाई आपके क्रोमोसोम जो है वो सेंट्रोमियर से आपके क्या होता है, स्प्लिट होता है, बिल्कुल होता है, कौन सी फेज में, एनाफेज में। और ये सेपरेटेड क्रोमेटिड्स जो हैं इनको अब अपन क्या कहते हैं, डॉटर क्रोमोसोम, तो ये भी ठीक है। इसके बाद है सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण। समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण जब होगा तो प्लॉइडी आपके टू एन से क्या रह जाएगी, एन। तो ये केवल और केवल कब होता है, मियोसिस के टाइम। समजात गुणसूत्रों का पृथक्करण या होमोलोगस क्रोमोसोम्स का सेपरेशन जो है वो आपके कब होता है, मियोसिस में। तो सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो कभी भी आपके कब नहीं होगा, माइटोसिस में नहीं होगा। तो ये आपके क्या है, रॉन्ग है। तो देखो अपन क्या कहना चाह रहे हैं, देखो क्रोमेटिन का कंडेंसेशन होता है, movement of centriole to opposite pole होता है, स्प्लिटिंग ऑफ सेंट्रोमियर आपकी होती है, तो क्या नहीं होता, सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स, ये आपके कब पाया जाता है, मियोसिस में। ओके बेटा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपको दिया हुआ है कहां से, मॉर्फोलॉजी से। मॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन है, देखिए आप कैसे प्लासेंटेशन से आपके पूछा गया है। यहां आपके कह रहा है पहला जो आपको दिया हुआ है वो आपके कह रहा है देखो मार्जिनल प्लासेंटेशन। पहली आपकी किससे बात कर रहा है बेटा, मार्जिनल प्लासेंटेशन की। तो आपके कह रहा है देखो मार्जिनल प्लासेंटेशन, तो मार्जिनल प्लासेंटेशन जो है, यहां आप कह रहे हो प्लासेंटेशन, ये आपको पता ही है सीधा सा आपके किसमें मिलता है, पी में। ये आपके किसमें मिलेगा बेटा, पी में, तो ये रॉन्ग हो गया। दूसरा है एक्जाइल प्लासेंटेशन, बिल्कुल सही है, यहाँ मल्टीलोक्यूलर आपकी क्या होती है, ओवेरी होती है, और ये आपके किसमें पाया जाता है, चाइना रोज और लेमन में, बिल्कुल सही है। फ्री सेंट्रल जो प्लासेंटेशन है, यहाँ आपके क्या है, बाइलोक्यूलर ओवेरी, ये भी रॉन्ग है। प्लस यहाँ आपके देखा है लेडी फिंगर, लेमन और डाइएंथस, नहीं, ये केवल और केवल किसमें मिलता है, डाइएंथस और प्रिमरोज में। किसमें मिलता है, डाइएंथस और प्रिमरोज में, तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। बेसल प्लासेंटेशन एग्जाम्पल तो सही है, सनफ्लावर और मारीगोल्ड होगा, लेकिन यहाँ मल्टीलोक्यूलर ओवेरी में मनी ओव्यूल्स आपके नहीं होते, ओनली आपके क्या होता है, सिंगल ओव्यूल। क्या होगा बेटा, सिंगल ओव्यूल। तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। सीधा एनसीईआरटी में आपके क्या रखा, क्या कर रखा है, ये मेंशन कर रखा है, तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो सही केवल और केवल आपके कौन सा है, सेकंड। तो आप कह दोगे यहां आपसे पूछा है find out the correct match from the following, तो यहां आपके राइट जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा बेटा, सेकंड। तो 152 का आंसर आपके जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट अपन चलते हैं बेटा, देखो नेक्स्ट आपसे पूछा गया है एनाटॉमी का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, काय का, कॉलेनकाइमा का। ये आपसे कह रहा है collenchyma tissue is a tissue. Collenchyma में आप क्या कहते हो, देखो सेल्स जो हैं इन पे आपके डिपोजिशन हो जाता है, सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और आपकी किसका, पैक्टिन का। लेकिन सेल आपके क्या हैं, लिविंग होती हैं, सेल आपके क्या हैं, लिविंग हैं, प्लस लिविंग फॉर्म में ये आपके क्या देती हैं, मैकेनिकल सपोर्ट आपके क्या करती हैं, प्रोवाइड करवाती हैं। मैकेनिकल सपोर्ट आपके क्या करवाएंगी, प्रोवाइड करवाएंगी। तो इसीलिए इसको अपन कहते हैं क्या, लिविंग मैकेनिकल टिश्यू। क्या बोलते हैं, लिविंग मैकेनिकल टिश्यू। क्या कहोगे बेटा इसको, लिविंग मैकेनिकल टिश्यू। तो इसको आप कह दोगे लिविंग मैकेनिकल टिश्यू, तो ये लिविंग है और आपके क्या है, मैकेनिकल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर अपन बात करते हैं तो नेक्स्ट है 154। 154 में आप देखोगे तो देखो आपसे क्या कह रहा है ये, Hershey and Chase use the radioactive sulphur and radioactive phosphorus in their experiment because, ये आपको पता ही है सीधा सा, क्योंकि सल्फर जो है वो आपके किसमें होता है बेटा, प्रोटीन में होता है, जबकि फास्फोरस जो है वो आपके कहां पाया जाता है, डीएनए में। तो देखो अपन ऑप्शन मिलाते हैं, sulphur present in the protein but absent in DNA, बिल्कुल सही है, and phosphorus present in DNA but absent in protein.
बिल्कुल सही है। तो आंसर जो है वो आपके कौन सा चला जाएगा बेटा, फर्स्ट। तो 154 में आपके कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। सल्फर आपके प्रेजेंट रहेगा किसमें, प्रोटीन में, लेकिन एब्सेंट रहेगा किसमें, डीएनए में। लेकिन फास्फोरस जो है वो आपके डीएनए में प्रेजेंट रहेगा बट एब्सेंट आपके रहेगा किसमें बेटा, प्रोटीन में। सही है ये। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आपके क्या कह रहे हैं, नेक्स्ट है आपके question, select the correct combination of the statement A and D regarding to the characteristics of certain organism. The correct statement are, यानी कि अपन को डाइवर्सिटी का क्वेश्चन है जिसमें से आपको सही आंसर्स जो हैं, सही स्टेटमेंट आपको चूज करने हैं। देखिए आप, methanogens are archaebacteria which produce methane in marshy areas. Methanogen दलदली क्षेत्रों में मिथेन पैदा करने वाले आर्की बैक्टीरिया होते हैं, बिल्कुल सही है। Nostoc is filamentous blue green algae which fix atmospheric nitrogen, बिल्कुल सही है। Chemosynthetic autotrophic bacteria synthesize cellulose from glucose ना। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ का मतलब होता है कि जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपके न्यूट्रिशन का सिंथेसाइज सेल्फ करते हैं, लेकिन उसके लिए एनर्जी जो लेते हैं वो किसी ना किसी केमिकल के डिग्रेडेशन से लेते हैं, उनको अपन कहते हैं क्या, कीमो ऑटोट्रॉफ। और ये बात समझ में, ऑटोट्रॉफ का मतलब हो गया खुद अपने न्यूट्रिशन को सिंथेसाइज करने वाले, और कीमोसिंथेटिक का मतलब हो गया कि इसके लिए जो एनर्जी ले रहे हैं वो किसी केमिकल के डिग्रेडेशन से आ रही है। तो यहाँ कतई इसका मतलब ये नहीं होगा कि सेलुलोज से आपके ग्लूकोज का क्या करें, फॉर्मेशन करें, तो ये रॉन्ग हो गया। Mycoplasma lack a cell wall and can survive without oxygen, oxygen बिल्कुल सही है। फैकल्टेटिव आपके क्या होते हैं, एनारोबिक होते हैं, जनरली एरोबिक कंडीशंस में सर्वाइव करते हैं, लेकिन अगर कुछ टाइम तक O2 absent भी हो तो ये आराम से क्या कर जाते हैं, सर्वाइव कर जाते हैं। तो ये भी बेटा आपके क्या है, ठीक है। तो यहां सही हो जाएगा ए बी एंड डी, ऐसा ऑप्शन आपके कौन दे रखा है, देखो ये रहा थर्ड आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, A B and D. Okay बेटा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है आपके 156। 156 देखो आपको क्या कह रहा है, consider the following characters of some flower. कुछ पुष्प के निम्नलिखित लक्षणों पर विचार कीजिए, बिल्कुल करते हैं। एक्सर्टेड स्टिग्मा एंड एंथर्स, बिल्कुल सही है। क्या कह रहा है, हल्के तथा कुछ हल्के तथा अचिपचिपे आपके क्या हैं, परागण है। Light and non sticky pollen grains, हल्के तथा अचिपचिपे परागकण हैं। एक्सर्टेड स्टिग्मा एंड एंथर्स, पुंकेसर तथा वर्तिकाग्र बाहर की ओर निकले हुए, बिल्कुल सही है। फिर है लार्ज ऑफन फीदरी स्टिग्मा, बड़े अधिकांश रोमयुक्त वर्तिकाग्र। Flower colourless, odourless and nectarless. तो बेटे सारे सीधे के सीधे कैरेक्टर जो हैं वो आपके किसके दे रखे हैं, एयर पॉलिनेशन के। एनसीईआरटी ने मेंशन कर रखे हैं किसमें, एयर पॉलिनेशन में।
एयर पॉलिनेशन जो है उसमें आपके पॉलन ग्रेन जो होते हैं वो आपके कैसे होते हैं, लाइट वेट होते हैं और नॉन स्टिकी होते हैं, ताकि इजीली आपके क्या कर सकें, उड़ सकें, इजीली आपके एयर के साथ क्या हो सकें, ट्रांसफर हो सकें। एक्सर्टेड स्टिग्मा और एंथर होते हैं, एंथर से पॉलन ग्रेन फटाफट से फ्री हो जाएं और इनको कैच कर ले आपके कौन, स्टिग्मा बिल्कुल सही है। आपके स्टिग्मा जो है वो फीदरी होगी, इसके अलावा स्टिकी होगी और आपके कैसी होगी, हेयरी होगी, ताकि इजीली कैच कर सके पॉलन ग्रेन्स को। फ्लावर जो है कलरलेस, ऑर्डरलेस और आपके कैसे होते हैं, नेक्टरलेस। तो ये सारे के सारे जो कैरेक्टर हैं वो किससे रिलेटेड है, एयर पॉलिनेशन से, जिसको अपन कहते हैं एनीमोफिली। क्या बोलते हैं बेटा, एनीमोफिली। इसको क्या कह दोगे आप, एनीमोफिली। तो आंसर चला जाएगा क्या, एनीमोफिली, यानी कि आपके वायु परागण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन। नेक्स्ट है 157, अच्छा क्वेश्चन है फोटोसिंथेसिस का। फोटोसिंथेसिस में ये आपको बता रहा है कि यहाँ क्लोरोप्लास्ट जो है उसका आपके कंट्रीब्यूशन क्या होता है, उसकी भूमिका क्या होती है। A student sets up a experiment on photosynthesis as follow. He takes soda water in a glass tumbler and add a chlorophyll extract into the contents and keeps the tumbler exposed sunlight, hoping that he has provided necessary ingredient for photosynthesis to proceed with CO2, H2O, chlorophyll and light. यानी कि ये कहना चाह रहा है इन्होंने एक बर्तन लिया, उसमें आपके क्या ले लिया, सोडा वाटर ले लिया, उसमें जितनी भी रिक्वायरमेंट है फोटोसिंथेसिस के लिए, जो जो रॉ मटेरियल आपको चाहिए वो सारा बेटा इन्होंने ले लिया है। अब ये कह रहा है कि लेने के बाद आपके साथ इस जो कंटेनर है, इस पात्र जो है उसमें आपके क्या होगा। एक विद्यार्थी प्रकाश संश्लेषण का एक प्रयोग करता है जिसमें एक कांच के बड़े बर्तन में सोडा वाटर ले लिया, क्लोरोफिल निस्सृत ले लिया तथा सूर्य के प्रकाश में से आशा रखता है कि उसे प्रकाश संश्लेषण से संबंधित सभी घटक CO2, H2O, chlorophyll and light ले लिए हैं। तो अब कह रहा है कि आगे क्या होगा, photosynthesis will takes place and glucose will produced. भाई देखो, अगर आपको क्या है फोटोसिंथेसिस करवाना है तो अलग-अलग कंपार्टमेंट में इसकी दो रिएक्शन होती हैं। जो लाइट रिएक्शन होती है वो आपके किसमें होती है, ग्रेना में होती है, और ग्रेना में भी आपके मेनली कौन काम आते हैं, थाइलाकॉइड। इसके अलावा स्ट्रोमा में आपके कौन सी होती है, डार्क रिएक्शन। तो बिना क्लोरोप्लास्ट के फोटोसिंथेसिस की आपकी कल्पना भी करना आपके क्या है, बिल्कुल बेकार है। तो यहां आपके फोटोसिंथेसिस परफॉर्म नहीं होगा, क्यों, फोटोसिंथेसिस के लिए आपके क्लोरोप्लास्ट जो है वो आपके क्या रहेगा, आवश्यक रहेगा। तो फिर आप कहोगे क्या, photosynthesis will takes place and glucose will produced, प्रकाश संश्लेषण होगा तथा ग्लूकोज का उत्पादन होगा, नहीं, रॉन्ग है। Photosynthesis will takes place and starch will be produced which will turn into the mixture of turbid. प्रकाश संश्लेषण होगा तथा स्टार्च का उत्पादन होगा जिससे मिश्रण आपके क्या हो जाएगा, सघन हो जाएगा। भाई आप क्या कह रहे हो, सीधी सी बात है कि यहाँ आपको क्या है, ग्रेना यानी कि थाइलेकॉइड, और आपके क्या है स्ट्रोमा यानी कि जो पर्टिकुलर एंजाइम्स हैं जैसे कि आपके रूबिस्को वगैरह हो गया, इन सारे एंजाइम्स की रिक्वायरमेंट है वो आपने कुछ नहीं लिया, केवल आपने रॉ मटेरियल लिया, रॉ मटेरियल से आपके फोटोसिंथेसिस थोड़ी होगा। तो थाइलेकॉइड वगैरह आपके यहाँ आपके एंजाइम्स जो हैं, सर्टेन एंजाइम्स, वो आपके क्या रहने चाहिए, प्रेजेंट रहने चाहिए, जो आपको कहाँ मिलेंगे, क्लोरोप्लास्ट में। तो यहाँ फोटोसिंथेसिस आपके परफॉर्म नहीं होगा। तो ये कह रहा है photosynthesis will takes place and starch will be produced with will turn into the mixture of turbid. नहीं, स्टार्च तो आपके क्या है, पहले ग्लूकोज प्रोड्यूस होता है, उसके बाद ये स्टार्च में कन्वर्ट करके स्टोर होता है प्लांट में, तो ये तो बिल्कुल रॉन्ग हो गया। Photosynthesis will not takes place because CO2 dissolved in soda water escapes into the atmosphere and photosynthesis takes place in mitochondria. बिल्कुल ही रॉन्ग हो गया भाई। आपके कहा माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं होता फोटोसिंथेसिस, माइटोकॉन्ड्रिया में तो आपके क्या होता है बोलो, रेस्पिरेशन। तो ये भी रॉन्ग हो गया, ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है और ये आपके क्या है, रॉन्ग है। Photosynthesis will not takes place because intact chloroplast are needed for the process. प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा क्योंकि प्रक्रम को एक संपूर्ण हरित लवक आपके क्या होगा, आवश्यक होगा। तो आंसर बेटा चला जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर अपन देखें तो देखो आपके जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का पूछ रहा है आपसे, ये कह रहा है gel electrophoresis is used. Gel electrophoresis में आप क्या कहते हो, जो भी आपके डीएनए के क्या हैं, सेगमेंट हैं, डीएनए के सेगमेंट जो हैं, डीएनए के सेगमेंट जो हैं, इनका आप क्या करते हो, सेपरेशन करते हो। सेपरेशन करते हो किसके आधार पे, on the basis of size. Size के बेसिस पे इनका आप क्या करते हो, सेपरेशन करते हो। जो छोटे फ्रेगमेंट्स होते हैं भाई आपको पता ही है, डीएनए जो है वो आपके कैसा होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है, और यहाँ एनोड जो है वो आपके क्या होता है, पॉजिटिव। तो नेगेटिवली चार्ज आपके डीएनए पॉजिटिव एनोड की तरफ जाता है। जो छोटे फ्रेगमेंट्स हैं वो तेजी से मूव करते हैं, जबकि बड़े फ्रेगमेंट आपके धीरे धीरे क्या करेंगे, मूव करेंगे। तो ये किसमें काम आएगा बताओ, separation of DNA fragments according to their size, DNA के खंडों को आकार के आधार पर पृथक करने में। तो यहां आंसर जो होगा वो बेटा आपके क्या होगा, तीन। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो वापस बायोटेक का क्वेश्चन है अच्छा सा, ट्रांसफॉर्मेशन से related. Which of the following method, क्या कह रहा है, which of the following method can be used for making the bacterial cell competent for the transformation. ठीक है, कॉम्पिटेंट फॉर the transformation. निम्नलिखित में से कौन सी विधि जीवाणु कोशिका को रूपांतरण के लिए सक्षम बनाने में क्या की जाती है, प्रयुक्त की जाती है? Treating with specific concentration of bivalent ion like that Ca plus two, सही है, बिल्कुल ऐसा होता है भाई। आपके क्या है, द्विसंयोजी धनायन जैसे Ca plus two की विशिष्ट सांद्रता से आपके क्या करते हैं, ट्रीट करते हैं, बिल्कुल सही है। फिर आप कहते हो treating with specific concentration of monovalent, नहीं, रॉन्ग है। फिर आप कहते हो हीट शॉक देते हो, जो भी आपके क्या है परमिएबिलिटी जो है, जो भी आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी उसको उसको क्या करने के लिए, चेंज करने के लिए इस पे आपके क्या दिए जाते हैं, टेम्परेचर ट्रीटमेंट। टेम्परेचर को फिर बढ़ाया जाता है, फिर घटाया जाता है, फिर बढ़ाया जाता है, फिर घटाया जाता है। और इस प्रोसेस को बेटा आप क्या कहते हो, बोलो हीट शॉक, ठीक है। इसके थ्रू फॉरेन डीएनए जो है इसको आप एंटर करवाओगे होस्ट सेल में, जिसको अपन कहते हैं क्या, ट्रांसफॉर्मेशन। तो ट्रांसफॉर्मेशन में एक तो आप बाइवेलेंट आयन से आप क्या करते हो, इसको ट्रीट करते हो, प्लस इसको हीट शॉक देते हो, तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट एंड थर्ड दोनों आ जाएंगे, फर्स्ट भी सही है थर्ड भी सही है, तो आंसर आपके हो जाएगा फर्स्ट एंड थर्ड। तो आंसर बेटा आपके जाएगा कौन सा, फोर्थ। आंसर क्या चला जाएगा, फोर्थ। भाई आपके पहला भी सही है तीसरा भी सही है, तो both first and third, answer आपके चला जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट है आपके 160 इकोलॉजी का क्वेश्चन है। देखो जो बायोडाइवर्सिटी और कंजर्वेशन है वहां से, the historical convention and biological diversity, the earth summit. देखो अर्थ समिट जो है वो आपके कब हुआ था, 1992 में, आपके कहा, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में। जबकि वर्ल्ड समिट जो है वो आपके कब हुआ था, 2002 में, 2002 में, ये आपके हुआ था जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में। तो यहाँ आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, फर्स्ट, यानी कि आपके कब हुआ है, 1992 में, रियो डी जेनेरियो ब्राजील में। ठीक है बेटा, चलो अपन आगे चलते हैं। नेक्स्ट है 161, ये भी इकोलॉजी का क्वेश्चन है, अच्छा सा क्वेश्चन है। ये आपसे पूछ रहा है कि छोटे जो भी आपके क्या हैं ऑर्गेनिज्म है, a small animal like shrews and hummingbirds are absent in polar regions since small animals have a large surface area are relative to their volume. These animals are not adapted to these environment due to. भाई सीधी सी बात है, यहाँ आपको टीचर ने समझाया होगा कि जैसे अपन मुट्ठी ले लेते हैं, इस मुट्ठी का सरफेस एरिया बहुत बड़ा हो गया, लेकिन एनर्जी प्रोड्यूसिंग जो सिस्टम है अंदर वॉल्यूम में है वो वॉल्यूम आपके क्या हो गया, कम हो गया। तो अब अगर इसको पोलर रीजन में जाना है तो अपने सरफेस एरिया ज्यादा होने के कारण यहाँ एडेप्ट होने के लिए इसको ऊर्जा जो है, एनर्जी जो है वो एक अधिक अमाउंट में, एक हायर अमाउंट में क्या करनी होगी, कंज्यूम करनी होगी। भाई आपके क्या है, हायर अमाउंट में इसकी एनर्जी जो है वो आपके क्या होगी, वेस्ट होगी, और एनर्जी की रिक्वायरमेंट आपके हाई होगी वहां सर्वाइव करने के लिए, तो ये बहुत लॉन्ग टाइम तक वहां सर्वाइव आपके नहीं कर पाएगा। बात समझ पा रहे हो कि यहाँ सरफेस एरिया ज्यादा हो गया है तो यहाँ टेम्परेचर रेगुलेशन के लिए ज्यादा एनर्जी आपको क्या करनी पड़ेगी, खर्च करनी पड़ेगी, और ज्यादा एनर्जी खर्च हो रही है तो एक बहुत लॉन्ग टाइम तक यहाँ सर्वाइव नहीं कर पाएगा। बढ़ते हैं ऑप्शंस की तरफ। एब्सेंस ऑफ मेटाबॉलिज्म, उपापचय की अनुपस्थिति के कारण, ऐसा कुछ नहीं, उपापचय तो होगा इसमें। मेटाबॉलिज्म रिक्वायर्स मोर एनर्जी, उपापचय के लिए अधिक ऊर्जा की आपके क्या होगी, आवश्यकता होगी, बिल्कुल सही है। Adaptation are not generally fixed, अनुकूलन के अनुवांशिक रूप से स्थिर नहीं होने के कारण, ऐसा कुछ नहीं है। फिर है बिकम पार्शियल रेगुलेटर, आंशिक नियामक बनने के कारण, इससे आंशिक नियामक का आपकी कोई भी रिलेशन नहीं है। तो मेटाबॉलिज्म रिक्वायर मोर एनर्जी, उपापचय के लिए अधिक ऊर्जा की आपके क्या होने के कारण, आवश्यकता होने के कारण।
फिर आप कह रहे हो नेक्स्ट अपन बढ़े 162 की तरफ, तो देखो 162 आपसे क्या कह रहा है, how many statements are true, यानी कि कितने स्टेटमेंट जो हैं वो आपके क्या हैं, ट्रू हैं। पहला कह रहा है pioneer species always invade in the bare land initially, पुरोगामी जातियां हमेशा बंजर जमीन पर आपके क्या होती हैं, स्थापित होती हैं, बिल्कुल सही है भाई। आपके क्या सेकेंडरी ससेशन हो चाहे प्राइमरी ससेशन हो, हमेशा पायोनियर कम्युनिटी जो है वो बंजर जमीन पे आएगी, तो ये आपके क्या है, सही है। Succession and evolution is parallel process at primitive earth, पूर्व काल में पृथ्वी पर अनुक्रमण तथा उद्विकास समांतर प्रक्रियाएं थी, बिल्कुल सही है। Earthworm and fungi use the same mechanism of decomposition, ना सेम मैकेनिज्म में नहीं आते। अर्थवर्म आपके फ्रेगमेंटेशन में यूज होता है, जबकि फंजाई जो है वो आपके कैटाबॉलिज्म में क्या होती है, यूज होती है। Gross primary productivity and net primary productivity both are the rate of biomass production and both have exact same value. ना भाई आपके क्या है, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में से जब रेस्पिरेशन को आप क्या कर देते हो, हटा देते हो, रेस्पिरेशन को हटाने के बाद जो आपकी आती है वो आपके क्या है, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है, जो कंज्यूमर्स के लिए आपके पास क्या रहती है, अवेलेबल रहती है। तो यहाँ इनकी एग्जैक्ट सेम वैल्यू हो ही नहीं सकती, तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो यहाँ ट्रू जो है वो आपके कौन से हैं, ए एंड बी आपके कहाँ क्या है यहाँ पे, ट्रू है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन। फिर आपके कह रहा है ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, देखो A biochemical reaction catalyzed by the enzyme RUBP carboxylase, which leads to the formation of two molecules of 3-PGA. This enzyme would be called RUBP carboxylase and oxygenase or Rubisco because भाई आपके ये कह रहा है कि इसको राइबुलोज बिसफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज भी क्यों कहा जाता है? भाई सीधी सी बात है, ये कार्बोक्सिलेशन के साथ साथ ऑक्सीजनेज आपके क्या रखता है, एक्टिविटी भी शो करता है। This enzyme is a chief enzyme for respiration, तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। दूसरा है this enzyme also has oxygenase activity, बिल्कुल सही है, इसमें ऑक्सीजनेज एक्टिविटी भी आपके क्या रहती है, प्रेजेंट रहती है। This enzyme occurs in all eukaryotes, नहीं सारे यूकैरियोट्स में आपके नहीं होता। This is an universal enzyme for respiration, respiration के लिए नहीं होता, ये आपके किसके लिए होता है, फोटोसिंथेसिस के लिए। तो बेटा यहाँ आंसर जो आपके आ जाएगा वो आपके कौन सा है, सेकंड। क्यों? क्योंकि यह एंजाइम ऑक्सीजनेज क्रिया भी दर्शाता है। ओके, बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, the underground portion of main stem grow horizontally beneath the soil and then come out obliquely upward in. देखो दो चीजें होती हैं यहाँ, यहाँ आप कह रहे हो क्या कि आपके क्या है, हॉरिजॉन्टली ग्रो कर रहा है और ऑब्लिकली आपके क्या आ रहा है, बाहर आ रहा है।
ये आपकी क्या है, कंडीशन है। यहां से ऑब्लिकली आपकी क्या है, हॉरिजॉन्टल ग्रो करता है और ऑब्लिकली क्या निकलता है, बाहर निकलता है। दूसरा आपकी होता है बेनेथ the soil से बाहर निकलता है, बाहर जाता है, ऊपर ग्रो करता है और वापस यू टर्न मार के आपके अर्थ को क्या करता है, टच करता है। तो ये कंडीशन जो है वो तो आपके क्या है, स्टोलन। ये कंडीशन आपके क्या है, स्टोलन। और ये कंडीशन जो है वो आपकी क्या है, सकर। और सकर कंडीशन जैसा कि आपके से पूछ रहा है, underground portion of main stem grow horizontally, horizontally आपके ग्रो कर रहा है, फिर आपके beneath the soil then come out obliquely upward, obliquely आपके कहाँ आ रहा है, अपवर्ड आ रहा है। तो ये आपके किसका एग्जांपल हो गया, सकर का। और सकर आपके पाया जाएगा किसमें, क्राइसेंथेमम। एक तो आपके किसमें होगा, क्राइसेंथेमम, क्राइसेंथेमम, इसके अलावा बनाना, और इसके अलावा आपके क्या हो जाएगा, पाइनएप्पल। क्या हो जाएगा, पाइनएप्पल। तो जैसा कि आपको दे रखा है आंसर आपके क्या चला जाएगा, फर्स्ट पाइनएप्पल एंड क्राइसेंथेमम। क्या जाएगा बेटा, पाइनएप्पल एंड क्राइसेंथेमम। नेक्स्ट जो है वो आप देखें, विपुंसन इमैस्कुलेशन आपके क्या होता है, जब अपन क्या करते हैं, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करते हैं, तो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन में आप क्या कहते हो, जो भी फीमेल जो है, फीमेल पेरेंट जो है वो अगर आपके क्या है, बाइसेक्सुअल है, बाइसेक्सुअल है, तो यहां से आपके रिमूवल होता है किसका, एंथर का। यहां से एंथर का आप क्या कर दोगे, रिमूवल ऑफ एंथर। और एंथर का अगर आप रिमूवल करोगे तो इसको अपन कहते हैं क्या, इमैस्कुलेशन। फिर है कंसीडर the following statement, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। The cell wall of young plant cell, the primary wall is capable of growth. तो प्राइमरी वॉल जो है वो आपके ग्रोथ में क्या है, कैपेबल है, बिल्कुल सही है। Secondary cell wall is light outside of the primary cell wall ना भाई आपके सीक्वेंस क्या होता है इनका, देखो सीक्वेंस में आप क्या कह देते हो इनके में, ये आपके क्या होती है, मिडिल लेमिला सबसे बाहर, फिर प्राइमरी सेल वॉल, फिर आपके क्या होगी, सेकेंडरी सेल वॉल। तो यहाँ सबसे बाहर मिडिल लेमिला है, primary cell wall, secondary cell wall. तो it means secondary cell wall जो होगी वो आपके प्राइमरी सेल वॉल के आपके कहाँ होगी, इनर साइड, ना कि आपके आउटसाइड। तो ये आपके रॉन्ग है। Middle lamella is mainly composed of calcium pectate, बिल्कुल सही है, एनसीईआरटी में दे रखा है। Cell wall of fungi and plant, भाई फंजाई में तो आपके काइटिन की बनी हुई है, प्लांट में सेलुलोज की बनी हुई है, ये दोनों ही आपके क्या हैं, पॉलीसेकेराइड हैं, तो ये भी आपके क्या है, सही है। तो कितने सही हो गए, ए सही है, सी सही है, डी सही है, तो कितने सही है, तीन सही है। तो आंसर आपके आ जाएगा कितना, थ्री।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या है 167, इसमें आपके को फैक्टर्स आपसे पूछ रहा है, तो बहुत सिंपल से हैं। How many cofactors are used in link reaction of respiration. Pyruvate dehydrogenase जो है उनके लिए आपके क्या है, कौन कौन से को फैक्टर्स हैं, तो कोएंजाइम ए होगा, एम एन प्लस नहीं है, एम जी आपके होगा, एन ए डी होगा, टीपीपी होगा और लिपोइक एसिड होगा। यानी कि छोड़ के मैग्नीज को और बाकी आपके सारे आ जाएंगे। तो ये आपके कितने हैं, 5। तो यहाँ कितने कोफैक्टर होते हैं, 5। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके कह रहा है in Calvin cycle one CO2 fixation require ATP and NADPH2। तो आपको सभी पता है, सबको पता है कि 3 एटीपी और 2 NADPH2 आपके क्या होते हैं, रिक्वायर्ड होते हैं। तो कितने आपके बोलो, 3 एटीपी, कितने, 3 एटीपी प्लस 2 NADPH2 आपके क्या होंगे, यूज होंगे। 2 NADPH2 क्या होंगे, यूज होंगे। तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन चलें तो आपके होगा क्या, इसका आंसर आपके अभी हो ही गया बेटा, कौन सा होगा, थर्ड, 3 एटीपी और 2 NADPH2। नेक्स्ट जो है वो आपके क्या है, इनका सीक्वेंस जो है वो आपके क्रम जो है इससे आपके पूछ रहा है। देखो क्या कह रहा है ये आपसे, the different steps of recombinant DNA technology are given below randomly. पुनर्योगज DNA तकनीक के विभिन्न पद यादृच्छिक रूप से दिए गए हैं, जिनको इसमें से आप क्या कहोगे, which of the following represents the correct sequence of steps, यानी कि इन स्टेप्स का आपको करंट करेक्ट सीक्वेंस निकालना है। ठीक है, सबसे पहले है isolation of the DNA fragments और जीन टू बी क्लोन्ड। सही है, सबसे पहले आइसोलेशन करोगे और इसको आपके क्या है, जो भी आपके डीएनए फ्रेगमेंट्स जिनको आपको क्लोन करवाना है उसका आइसोलेशन करोगे, बिल्कुल सही है। तो सबसे पहले आपके हो जाएगा कौन सा, फर्स्ट। उसके बाद देखो ये आएगा insertion of the isolated gene into the suitable plasmid vector, तो फिर आपके कौन सा हो जाएगा, 5। उसके बाद आप करोगे introduced of the recombinant DNA in suitable cell, usually E coli called host cell में आप क्या कर दोगे, ट्रांसफॉर्मेशन कर दोगे, बिल्कुल सही है। फिर आपके क्या हो जाएगा, सेकंड। सेकंड के बाद आपके आएगा कौन सा, ये आएगा सिलेक्शन ऑफ द ट्रांसफॉर्मेंट. भाई आपके क्या है, जो भी आपके क्या है रिकॉम्बिनेंट, जो भी आपके क्या है सेलेक्टेबल मार्कर जीन है, उसकी हेल्प से आप रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट का क्या करोगे, आइडेंटिफिकेशन करोगे। तो फिर यहां आपके आएगा selection of the transformant host cell and identification of the clone containing the desired gene DNA fragments. तो आपके कौन सा हो जाएगा यहाँ, फोर्थ।
और फोर्थ के बाद आपके लास्ट जो है वो आपके आ जाएगा कौन सा, थर्ड। कौन सा, मल्टीप्लीकेशन या expression of the introduced gene in the host. तो यहाँ आपके आ जाएगा कौन सा, थर्ड। तो ऐसा आपके किसमें दे रखा है, आपके थर्ड ऑप्शन में। तो 169 का आपके क्या हो जाएगा, थर्ड। तो यहाँ आपके कौन सा आंसर सही हो जाएगा, थर्ड। इनको आपको प्रोसेस में जमाना है तो सबसे पहले आप क्या कर दें, आइसोलेशन करें। आइसोलेशन के बाद में फिर आप क्या करोगे, जो भी सूटेबल प्लाज्मिड वेक्टर है उसके साथ मिला के आरडीएनए बनाओगे। आरडीएनए के बाद में इनका आप क्या करोगे, ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन के बाद में रिकॉम्बिनेंट्स और रिकॉम्बिनेंट्स या अपन कहें ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट का आइडेंटिफिकेशन करोगे, फिर जीन की आप क्या करवाओगे, क्लोनिंग करवाओगे। तो आंसर यहां आपके हो जाएगा क्या, थर्ड। नेक्स्ट अपन चलें, which of the following statement is incorrect, यानी कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो आपके इनकरेक्ट है। Which of the following statement is incorrect. आपके कह रहे हैं some microbes are possibly survive at the sites where temperature may be high as 100 degree Celsius and also in highly acidic environment, बिल्कुल सही है। The duff which is used during making foods such as dosa and idli is fermented by bacteria, सही है। इडली और डोसा के फॉर्मेशन के लिए जो डफ होता है उसको अपन बैक्टीरिया से क्या करवाते हैं, फर्मेंटेड करवाते हैं। Beverage and antibiotics are produced in fermenters on industrial scale, ये भी सही है। Microbes which are not cultured on culture medium like virus, prions, etc., there are study and in informations is very easily possible in laboratory. जो भैया लेबोरेटरी में ग्रो ही नहीं कर रहा तो उसकी आप इजीली इंफॉर्मेशन कैसे निकाल सकते हैं, बिल्कुल रॉन्ग है। तो आपके रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। तो आपके सही है फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, और रॉन्ग जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा, फोर्थ। नेक्स्ट है आपके अच्छा सा क्वेश्चन है, देखो मैच करवा रहा है आपसे। चूज the unmatched pair, असुमेलित युग्म का चयन कीजिए। ऑक्सिन एपिकल डोमिनेंस बिल्कुल सही है। जिब्रेलिन्स माल्टिंग प्रोसेस में काम आते हैं, बिल्कुल सही है। इथाइलिन ट्रांसलोकेशन ऑफ न्यूट्रिएंट्स ना, इसमें आपकी काम आता है साइटोकाइनिन। कौन काम आता है बेटा यहाँ, साइटोकाइनिन। तो ये आपके क्या हो गया, wrong. ABA closing of stomata, तो आपके रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो गया, थर्ड। नेक्स्ट है how many ATP molecules are produced by a complete oxidation of one pyruvic acid during respiration. By pyruvic acid जो है आपको कहां जाना है, पायरुविक एसिड में, ठीक है। तो पायरुविक एसिड में आप क्या कहोगे, अगर अपन बात करें तो पायरुविक एसिड जो है उसमें आपके कितने कार्बन है, पायरुविक एसिड में है आपके थ्री कार्बन।
पायरुविक एसिड में है आपके कितने, थ्री कार्बन, ठीक है। इससे आपके बनेंगे क्या, टू एसिटाइल कोएंजाइम ए। क्या बन जाएंगे, टू एसिटाइल कोएंजाइम ए। तो टू एसिटाइल कोएंजाइम ए बनते हैं तो यहां आपके बनते हैं two N A D P H two. क्या, two N A D H two. तो यहां एक की बात कर रहे हैं तो यहां एक N A D H two, एक N A D H two तो किसमें बनेगा, लिंक रिएक्शन। अब अपन आ जाएं किस पे, क्रेब्स साइकिल पे। तो एक क्रेब्स साइकिल जो है, एक एसिटाइल कोएंजाइम ए जो है एक साइकिल चलाएगा, तो यहां आपके मिलते हैं क्या, three N A D H two, one F A D H two plus आपके क्या मिलेगी, वन जी टी पी। यही मिलता है आपको क्रेब्स साइकिल में। तो देखो अब इसकी एनर्जी अपन देखें तो ये आपके किस में मिल रहा है, टीसीए साइकिल या क्रेब्स साइकिल में। तो यहां आपको मिल गई थ्री एटीपी, जबकि यहां आपके एक एन ए डी एच टू से थ्री मिल रही है, तो नाइन प्लस टू प्लस एक जीटीपी एक एटीपी है, it means आपके कितनी, ट्वेल्व एटीपी। कितनी एटीपी मिल गई, ट्वेल्व। तो यहां इसको जोड़ दें, थ्री तो लिंक रिएक्शन से मिल रही है, ट्वेल्व आपके क्रेब्स साइकिल से मिल रही है, ट्वेल्व और थ्री आपके कितना आ जाएगा बेटा, फिफ्टीन एटीपी। तो यहां आपके आ जाएगा फिफ्टीन एटीपी। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपके क्या है, मैच the column है डाइवर्सिटी से, चलो कर लेते हैं अपन। देखो पूरा का पूरा पेपर बेटा जो है वो आपके क्या है, एनसीईआरटी बेस्ड है, अपन तो एक्सप्लेनेशन करवा रहे हैं इसलिए टाइम लग रहा है, नहीं तो दो दो मिनट के क्वेश्चन है। फियोफाइसी मेजरली वार्मर, फियोफाइसी के लिए आपको देखना है तो इसमें से अपन मिला लेते हैं। चलो majority in warmer marine area ये आपके किसके लिए होगा, रोडोफाइसी के लिए। Greater variations in size and form ये आपके किसके लिए है, फियोफाइसी के लिए। Polysulphate ester in cell wall ये आपके किसके लिए है, रोडोफाइसी के लिए। Plant body differentiate in hold fast stipe and आपके क्या है, फ्रॉन्ड, तो ये आपके किसके लिए है, फियोफाइसी के लिए। Motile cells and spores are absent in life cycle, तो ये आपके किसके लिए है, रोडोफाइसी के लिए। अब देखो रोडोफाइसी के सबसे पहले आपको दे रखा है ए फियोफाइसी, तो फियोफाइसी के लिए हो गया सेकंड एंड आपके क्या है फोर्थ, सेकंड और फोर्थ, जबकि आपके क्या है फर्स्ट थर्ड और fifth, first third and fifth आपके किसके लिए हो गया, रोडोफाइसी के लिए। तो यहाँ आंसर जो आ जाएगा बेटा वो आपके कौन सा आएगा बताओ, यहाँ आंसर आपके आएगा कौन सा, फर्स्ट, ठीक है।
नेक्स्ट अगर आपके क्या है, स्टेटमेंट्स दे रखे हैं और आपसे पूछा है कि कितने स्टेटमेंट्स आपके क्या हैं, सही हैं। रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, निम्न कथनों को पढ़िए। Rich biodiversity is not only essential for the ecosystem health but imperative for the very survival of the of the human race on this planet. समृद्ध जैव विविधता केवल परितंत्र के अच्छे स्वास्थ्य के लिए ही आवश्यक नहीं है, वरन इस ग्रह पर मानव जीवन के अस्तित्व के लिए भी आपके क्या आवश्यक है, बिल्कुल सही है। In India the air prevention and control of pollution act come into force in 1981 but was animated in 1987, include noise as an air, बिल्कुल सही है ये भी। In situ conservation, the endangered species are protected in their natural habitat so that the entire ecosystem is protected, बिल्कुल सही है। फिर है BOD, microorganism and amount of biodegradable matter are not interrelated ना, जितना आपके डिग्रेडेबल मैटर ज्यादा होगा उतना ही बीओडी ज्यादा होगा और जितना एक कम होगा उतना ही आपके क्या होगा, कम होगा। तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, तो सही आपके हो गया कौन सा, ए बी एंड सी। फिर है आपके क्या है नेक्स्ट, आपके इकोलॉजी का पूछ रहा है, देखो which of the following are not example of sacred groves, निम्न में से कौन से उदाहरण पवित्र उपवन के उदाहरण नहीं है। तो Khasi and Jaintia hills in Meghalaya है, अरावली हिल्स ऑफ राजस्थान ये भी है, वेटलैंड एरिया ऑफ असम ये आपके नहीं है, Chanda and Bastar areas of Meghalaya Madhya Pradesh ये भी है। तो कौन सा चला जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट है आपके देखो एटीपी सिंथेटेज एंजाइम के बारे में आपसे पूछ रहा है, क्या कह रहा है, ATP synthetase enzyme that help in the ATP formation is absent in. ATP synthetase enzyme जो एटीपी संश्लेषण में सहायक है किसमें अनुपस्थित होता है, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में आपके मिलता है, ईटीएस चलता है, थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन में भी मिलेगा, बैक्टीरियल मेम्ब्रेन में भी मिलेगा, लेकिन सिस्टर्नी ऑफ ईआर यानी कि ईआर की सिस्टर्नी जो है उसमें बेटा ये आपके क्या रहेगा, एब्सेंट। नेक्स्ट है match the following column first and second. पहला है साइक्लोस्पोरिन ए और दूसरा है स्टेटिन्स, तो इसके हिसाब से मिलाते हैं अपन। देखो ईस्ट से आपके कौन होता है, ईस्ट मोनस्कस परप्यूरियस से आपको मिलता है कौन, स्टेटिन्स, तो यहां आपके आ जाएगा कौन सा, फर्स्ट एंड सेकंड, तो यहां आपके यहां आपके आएगा, यहां आपके आ जाएगा फर्स्ट सेकंड। इसके अलावा ये आपके ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल को आपके क्या करता है, डिक्रीज करता है, तो आपके क्या आ जाएगा फोर्थ। ये आपके ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम यानी कि आपके फंजाई से प्राप्त होता है, तो यहाँ आपके आ जाएगा फिफ्थ।
इसके अलावा ये इम्यूनोसप्रेसिव होता है, तो क्या आ जाएगा? थर्ड। तो थर्ड और फिफ्थ तो आपके होगा किसमें? ए में। तो ए में थर्ड और फिफ्थ, बी में आपके हो जाएगा फर्स्ट, सेकंड एंड फोर्थ। तो आंसर जो है वो बेटा आपके क्या आ जाएगा? सेकंड। तो यहाँ आंसर जो है वो आपके क्या होगा? सेकंड। नेक्स्ट है प्रीडेटर, एक परभक्षी, is too efficient to over exploited prey. नहीं, ऐसा नहीं होता, ये कभी भी प्रे को ओवर एक्सप्लॉइट नहीं करता है, क्योंकि फूड की डेफिशिएंसी के कारण इसकी भी आपके क्या हो जाएगी? डेथ हो जाएगी। तो ये ओवर एक्सप्लॉइटेशन नहीं करता। Helps in maintain the global diversity by increasing the intensity of competition. Increasing नहीं करता, क्या करता है? डिक्रीज करता है। तो ये भी आपके क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। Acts as a conduits for energy transfer across, across the trophic level. तो ट्रॉफिक लेवल्स में एनर्जी का आपके क्या करता है? ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफर करता है, सही है। सोच पॉजिटिव पॉजिटिव इंटरेक्शन नहीं, पॉजिटिव और आपके कैसा होता है? नेगेटिव। तो ये भी आपके क्या है? रॉन्ग है। तो आपके परभक्षी जो है वो पोषक स्तरों में ऊर्जा के स्थानांतरण का क्या करता है? कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर अपन देखें 179, तो सीधा सा है ये आपके एनसीईआरटी का डायग्राम है कि कौन रेगुलेटर है, कौन आपके, कौन रेगुलेटर है, कौन पार्शियल रेगुलेटर है और कौन आपके क्या है? कन्फर्मर। तो ये आपके क्या है? एक्सटर्नल लेवल के साथ इंटरनल लेवल जो है वो आपके कांस्टेंट है, तो ये तो रेगुलेटर है। एक्सटर्नल लेवल के साथ इंटरनल लेवल लगातार चेंज हो रहा है, तो ये आपके क्या है? कन्फर्मर है, और ये आपके क्या हो जाएगा? Partial regulator. तो ए जो है वो तो आपके क्या है? रेगुलेटर, बी कन्फर्मर है, सी जो है वो आपके क्या है? Partial regulator. नेक्स्ट है 180, सेलेक्ट मिसमैच पेयर, असुमेलित युग्म को चुनिए। एपोमिक्सिस जो है वो आपके सही है, मिमिक होती है आपके किसकी? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। भाई आपकी ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की आपके क्या है? मिमिक है, बिल्कुल सही है। तो एपोमिक्सिस मिमिक है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, सही है। फॉल्स फ्रूट आपके एप्पल है, बिल्कुल सही है। फ्रूट जो है वो फर्टिलाइज्ड ओवेरी होती है, ये भी सही है। एंडोस्पर्म ऑफ पाइनस डिप्लॉइड नहीं होता, ये आपके क्या होता है? हैप्लॉइड होता है, फर्टिलाइजेशन से पहले ही बनता है, और फर्टिलाइजेशन से पहले ही बनेगा तो ये आपके मेगा स्पोर से आपके क्या होगा? फॉर्म होगा, तो ये आपके क्या हो गया? रॉन्ग। फिर है आपके which is the most logical sequence with reference to the life cycle of angiosperm. तो एंजियोस्पर्म के लाइफ साइकिल में सबसे पहले बेटा आपके क्या होता है? पॉलिनेशन होता है। पॉलिनेशन के बाद में आपके क्या होता है? फर्टिलाइजेशन, फिर सीड फॉर्मेशन, फिर सीड का आपके क्या होता है? जर्मिनेशन। तो आपके पॉलिनेशन, फर्टिलाइजेशन, सीड फॉर्मेशन और आपके क्या हो जाएगा? जर्मिनेशन। आंसर आपके हो जाएगा थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन चलें तो फिर आपके क्या है, देखो 182, camouflage is an important mechanism where, छद्मावरण एक महत्वपूर्ण क्रियाविधि है जहां परभक्षी जो है यानी कि अपने क्या है प्रीडेटर से बचने के लिए प्रे जो होता है वो अपने कलर में क्या करता है, चेंज करता है या अपने सराउंडिंग जैसा हो जाता है, ताकि जो भी आपके प्रीडेटर है वो प्रे को इजीली आपके पहचान ना सके, ताकि ये अपने काय से प्रीडेटर से क्या रहे, बचा रहे। इसको अपन कहते हैं क्या, कॉमोफ्लैग। तो ऐसा कौन सा आंसर आपको दे रखा है वो देख लो। Predators are never cryptically coloured for the easy capturing of their prey. परभक्षी कभी भी अपने शिकार को आसानी से पकड़ने हेतु गुप्त रंग आपके क्या है, प्रदर्शित नहीं करते। छद्मावरण से इसका आपके कोई भी रिलेशन नहीं है। दूसरा है prey species are cryptically coloured to avoid being detected easily by predator. शिकार जातियां परभक्षी से पहचाने जाने से बचने हेतु गुप्त रूप से आपके रंग क्या करती हैं, प्रदर्शित करती हैं। इसी को ही अपन क्या कहते हैं, कॉमोफ्लैग। तो आपके आंसर जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकेंड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बढ़े, नेक्स्ट है which of the following character is not related with parenchyma. निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण मृदुतक से संबंधित नहीं है। It forms the major component with in organs. यह अंगों के वृहद घटक बनाता है, बिल्कुल सही है भाई। ये आपके क्या है, अंगों का वृहद घटक बनाता है, बिल्कुल सही है। It forms the major component of the organs, बिल्कुल सही है। सेकंड अपन चलें, सेल्स आर जनरली आइसोडायमॉर्फिक, कोशिकाएं सामान्यतः आपके क्या होती हैं, समव्यासी होती हैं। सेल में either to be closely packed और हैव स्मॉल इंटरसेलुलर स्पेस, बिल्कुल सही है। Cell walls are thick and lignified, ना सेल वॉल कभी भी यहाँ लिग्निफाइड नहीं होती, यहाँ कभी भी लिग्निन का जमाव नहीं होता। तो ये आपके रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। फिर है आपके नेक्स्ट अगर अपन बात करें 184 की, तो यहाँ आपके एनाटॉमी का एक अच्छा सा आपके क्या है क्वेश्चन है, देखो। Consider the following statements A and D and select the option which is include all the correct ones. निम्नलिखित चार कथनों को ए से डी पर विचार कीजिए तथा सभी सही कथनों को आपके क्या कीजिए, विकल्प के साथ चुनिए। All dicots and bryophytes plant show secondary growth, ना ब्रायोफाइट में कभी भी सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती। Vascular cambium in dicot roots is completely secondary in origin, बिल्कुल सही है। जो भी आपके क्या होते हैं रूट में जो सेकेंडरी ग्रोथ होती है उसमें वैस्कुलर कैम्बियम बनती है, वो ओरिजिन में कंप्लीटली आपके क्या है सेकेंडरी है, जबकि स्टेम में ये पार्शियली आपकी कैसी होती है प्राइमरी, पार्शियली कैसी होती है secondary. Cork cambium is responsible for the secondary growth in extra stelar region of plant, बिल्कुल सही है। वैस्कुलर कैम्बियम स्टीलर रीजन में सेकेंडरी ग्रोथ करती है, जबकि कॉर्क कैम्बियम जो है वो एक्स्ट्रा स्टीलर रीजन में आपके क्या करती है सेकेंडरी ग्रोथ, बिल्कुल सही है। All lateral meristems are primarily meristem, सारे लेटरल मेरिस्टेम जो हैं वो आपके प्राइमरी मेरिस्टेम है ना, ये भी आपके क्या है रॉन्ग है। तो सही आपके कौन से हैं, सेकंड एंड थर्ड।
ये है फिर आपके क्या है, देखो सेलेक्ट the wrong matching, गलत मिलान को चुनिए। पीसीआर जीन एम्पलीफिकेशन में काम आएगा, पीसीआर जो है वो आपके काय में, जीन एम्पलीफिकेशन में आपके क्या आएगा, काम में आएगा, बिल्कुल सही है। आरएपीडी मॉलिक्यूलर मार्कर है, बिल्कुल सही है। एलाइसा मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में काम आता है। ह्यूमुलिन रिकॉम्बिनेंट एंजाइम नहीं है, ये आपके क्या है, रिकॉम्बिनेंट आपके क्या है, प्रोटीन है, या अपन कहें ये आपके क्या है, रिकॉम्बिनेंट आपके क्या है, हार्मोन है, जिसको हार्मोन प्रोड्यूस किया था ये रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन है, ना कि आपके क्या है, एंजाइम। भाई आपके ह्यूमुलिन एक क्या है, हार्मोन है, एंजाइम थोड़ी है। आ रही है बात समझ में? नेक्स्ट अपन चलते हैं बी पार्ट की तरफ। देखो सीधी सी बात है, सारे क्वेश्चन आपने देखे NEET के लेवल के थे, तो NEET लेवल का होना चाहिए, प्लस एनसीईआरटी का हर कॉन्सेप्ट बेटा अपन को आना चाहिए, एकदम एनर्जेटिकली बढ़िया बॉस के साथ होते हुए, सिस्टम को फॉलो करते हुए, सारे टेस्ट देते हुए अपन को फाइनल शेप देनी है किसको, एग्जाम को। ठीक है, एग्जाम को फोड़ के आना है, ए I R one लानी है, SIKAR को क्या करना है, टॉप करना है, जिसको अपन पहले भी कर चुके हैं, लेकिन अब बात अपनी लड़ाई जो है वो आपकी किसकी है, ए I R one. देखो अपन बढ़ते हैं अब आपके बी सेक्शन की तरफ। यहाँ क्वेश्चन थोड़े से आपके बड़े हुआ करते हैं और अच्छे लेवल के हुआ करते हैं। बायोमोलिक्यूल का अच्छा क्वेश्चन है, identified the given given structures formula and select the correct option. नीचे दिए गए संरचनात्मक सूत्र को पहचानिए तथा सही विकल्प का आपके क्या कीजिए, चयन कीजिए। ये आपके क्या है, बायोमोलिक्यूल में आपको दे रखा है कि सीधी सी बात है, ये जो पहली स्ट्रक्चर है वो तो आपके किसकी है, एडेनिन की। तो ये तो है आपके क्या, ये आपके क्या है, एडेनिन, जबकि ये दूसरा जो है वो आपके क्या है, यूरेसिल। तो पहला है आपके एडेनिन और दूसरा है आपके क्या, यूरेसिल। तो आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, एडेनिन एंड यूरेसिल। नेक्स्ट जो है वो आपके दे रखा है, देखो सीधी सी बात है, identify A and B in given diagram of transcriptional unit. अनुलेखनीय इकाई के दिए गए चित्र में ए तथा बी को आपके क्या कीजिए, पहचानिए। देखो सारे रेफरेंस अपन किसके अकॉर्डिंग लेते हैं, कोडिंग स्ट्रैंड के अकॉर्डिंग, और कोडिंग स्ट्रैंड के आपकी फाइव डैश प्राइम पे प्रमोटर होता है, तो फाइव डैश प्राइम पे प्रमोटर इसके पे है, तो it means ये तो आपके क्या कौन सा है, कोडिंग स्ट्रैंड, ठीक है। जबकि दूसरा आपके कौन सा हो जाएगा, टेम्पलेट स्ट्रैंड, तो ये आपके क्या हो जाएगा, टेम्पलेट। तो ये मिला लो भाई, ए जो है वो कोडिंग नहीं, ए आपके टेम्पलेट है, बी आपके क्या है, कोडिंग स्ट्रैंड है, तो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकंड आंसर। नेक्स्ट है आपके find out the correct match from the following. निम्नलिखित में से सही मिलान को आपको क्या करना है, चुनना है। चलो करते हैं सही मिलान की बात। एक्सिलरी बर्ड, इससे आपके क्या बनते हैं, लीफ टेंड्रिल सही है, जिसका एग्जांपल है कुकुम्बर और ग्रेवपाइन, तो सही है। फिर है आपके लीफ, लीफ जो है इससे लीफ टेंड्रिल बनेंगे, जिसका एग्जांपल है पी, तो ये भी सही है, ये भी सही है। स्टीप्यूल अनुपर्ण लीफ टेंड्रिल बनते हैं, पंपकिन और ग्रेव पाइंस इसका एग्जांपल, ये आपके क्या है, रॉन्ग है। एक्सिलरी बड में स्टेम के आपके क्या है, मॉडिफिकेशंस में आपके आता है, तो आपके क्या है, ये रॉन्ग है। फर्स्ट एंड सेकंड आपके क्या है, सही है। तो ये आपके देख लो ऑप्शंस जो हैं वो आपके फॉलोइंग करेक्टली मैच जो हैं वो आपके कौन से हैं, केवल फर्स्ट एंड सेकंड। तो आंसर जो है वो 188 का बेटा आपके क्या होगा, 2। आ रही है बात समझ में? नेक्स्ट अगर अपन बात करें 189 की, तो देखो 189 क्वेश्चन बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है आपके पास। Consider the following four statements A to D and select the option which includes all the correct ones only. निम्नलिखित चार कथनों ए डी बाई डी पर विचार कीजिए तथा सभी सही कथनों वाले एक विकल्प को चुनिए। Dinoflagellates have stiff cellulose plate on outer surface, बिल्कुल सही है। Euglenoids have two flagella, one lies longitudinally and other is transversely. ये आपके किसके लिए होता है, डायनोफ्लैजिलेट के लिए होता है, तो यहाँ रॉन्ग है ये। Slime molds spore are dispersed by the air currents, सही है। In diatoms the cell wall form two thin overlapping shells, जैसे साबुनदानी जो होती है वो आपकी क्या है, शॉप केस जो होता है उसकी तरह आपके क्या रहते हैं, फिक्स रहते हैं, तो ये भी आपके क्या है, सही है। तो ए सी और डी स्टेटमेंट आपके क्या है, सही है। तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। आंसर कौन सा जाएगा बेटा आपके, फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन चलें तो फिर है आपके 190। 190 देखो आपको क्या क्या कह रहा है 190 में, Read the following statement with respect to the mitochondria. Mitochondria के रेस्पेक्ट में अपन को वेरियस जो स्टेटमेंट है उनको पढ़ना है। It divides and increase the number by binary fission, बिल्कुल सही है। During early course evolution these were actually bacteria. भाई आपके क्या है, इसमें बैक्टीरिया के साथ सिमिलरिटी है, सेवेंटी एस राइबोसोम है, बैक्टीरिया में जैसे मीजोसोम मिलते हैं, इसमें आपके क्या है, क्रिस्टी है। दोनों में बैक्टीरिया और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में आपके क्या है, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर आपके क्या है, डीएनए। इसलिए साइंटिस्ट आपके मानते हैं कि प्रिमिटिव एंशिएंट टाइम में आपके क्या रहे होंगे, बैक्टीरिया रहे होंगे जो यूकैरियोटिक सेल में आए और इसका परमानेंट आपके क्या बन गए, पार्ट बन गए। तो ये भी आपके क्या है, सही है। These are fully autonomous ना, ये अपनी रिक्वायरमेंट के कुछ प्रोटीन्स का सिंथेसिस करते हैं, लेकिन मैक्सिमम के इसके लिए न्यूक्लियस पे क्या है, डिपेंडेंट है, तो ये सेमी ऑटोनॉमस आपके क्या है, ऑर्गेनेल है। Its matrix possess seventy S ribosome, RNA and linear. Linear नहीं होता, कैसा होता है, सर्कुलर। तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आपके सही स्टेटमेंट जो है वो आपके कितने हैं, केवल और केवल तीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन बढ़ते हैं बेटा। देखो नेक्स्ट आपके सेल डिवीजन की क्या पूछी गई है आपसे, फेजेज पूछी गई हैं। तो आपके leptotene initial phase, initial stage of prophase first, leptotene prophase first की प्रारंभिक अवस्था है, बिल्कुल सही है। हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है 191, 191 की तरफ अपन बढ़ते हैं। देखें आप, find the correctly matched pairs, choose the correct option. सही युग्मित युग्मों को पहचानिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो यहां बेटा सबसे पहले आपके दिया हुआ है लेप्टोटीन का, ठीक है। लेप्टोटीन, लेप्टोटीन जो है वो इनिशियल फेज है आपके काय की, प्रोफेज फर्स्ट की, बिल्कुल सही बात है, ये आपके इनिशियल फेज है आपके किसकी, प्रोफेज फर्स्ट की। बी है जाइगोटीन, जाइगोटीन जो है उसमें पेयरिंग होती है काय की, होमोलोगस क्रोमोसोम्स की, ये भी बिल्कुल सही है। फिर है pachytene, dissolution of the synaptonemal complex, ये आपके किसमें होता है, डिप्लोटीन में होता है, रॉन्ग है। फिर है diplotene bivalent chromosome appear as tetrads, ये आपके किसमें होगा, पैकाइटीन में होगा, ये भी रॉन्ग है। डाइकाइनेसिस, टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्मेटा क्या करता है, टेक्स प्लेस। तो यहाँ ए बी और ई आपके क्या हैं, सही हैं, तो सही आपके हो जाएगा क्या, ए बी एंड ई। तो यहाँ आंसर जो है वो आपके क्या हो जाएगा, सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो 192 अच्छा क्वेश्चन है। यहां आपसे पूछ रहा है match list first compound oxidised during Krebs cycle with list compound formed on oxidation and select the correct answer using the codes given below. Krebs चक्र के दौरान ऑक्सीकृत होने वाले यौगिकों को सूची सेकंड ऑक्सीकरण होने पर बनने वाले यौगिकों से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों को नीचे दिए गए कूट का सही प्रयोग करके आपको काय को उत्तर को क्या करना है, चुनना है। यहां देखो लिस्ट फर्स्ट में साफ आपको दे रखा है कि compound before oxidation, compound before oxidised, भाई आपके क्या है कंपाउंड, आपके क्या है बिफोर ऑक्सीडाइज्ड, यानी कि ऑक्सीडेशन होने से पहले के कंपाउंड है ये, फिर ये है ऑक्सीडेशन होने के बाद में कंपाउंड। तो सीधा सा है कि N A D P, N A D H two और या F A D H two यहां बनेगा, और यहां भाई आपके क्या है एन ए डी से आप N A D H two बनाओगे तो कंपाउंड से एच रिलीज हुआ है तो उसका आपके क्या हुआ है ऑक्सीडेशन। तो जिससे आपके एच रिलीज हो रहा है, या आप वो स्टेप देखें जहां N A D H two या F A D H two का क्या हो रहा है फॉर्मेशन हो रहा है, या अपन कहें क्रेब्स साइकिल के ड्यूरेशन में किस सबस्ट्रेट से क्या प्रोडक्ट बन रहा है। तो देखो पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड जो है वो N A D H two release करता हुआ आपके बदलता है एसिटाइल कोएंजाइम ए में, तो इसका बेटा आपके क्या हो जाएगा फर्स्ट, क्या जाएगा इसका बेटा फर्स्ट, इसका आपके क्या होगा फर्स्ट। फिर है आइसोसिट्रिक एसिड, आइसोसिट्रिक एसिड जो है वो आपके बदलेगा किसमें, ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड में, किसमें बदलेगा ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड में, ठीक है, ये आपके बदलेगा ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड में।
ठीक है। फिर है alpha ketoglutarix acid. Alpha ketoglutarix acid आपके बदलेगा सक्सीनाइल कोएंजाइम ए में। काय में बदलेगा? सक्सीनाइल कोएंजाइम ए में। और सक्सीनिक एसिड जो है वो आपके बदलेगा काय में? फ्यूमेरिक एसिड, यानी कि आपके फिफ्थ में। तो क्या क्या हो जाएगा आपके? वन फोर सेकेंड फिफ्थ, तो वन फोर सेकेंड और फिफ्थ, तो आपके आंसर जो है वो आपके कौन सा जाएगा बेटा? चौथा। तो 192 जो है उसमें आपके हो जाएगा क्या? फोर। ओके बेटा, चलो चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। फिर है आपके यहाँ आपके वैरायटीज दी गई हैं और डिजीज रेजिस्टेंट दी गई है। तो देखिए आप इसमें से आपको सही को छांटना है। वीट, वीट की आपके हिलबंट के प्रति जो रेजिस्टेंट है वो है हिमगिरी, तो ये आपके क्या हो गया? रॉन्ग। ब्रेसिका, ब्रेसिका की आपके पूसा कोमल जो है वो आपके काउपी की है, तो ब्रेसिका जो है उसकी आपके दो, दो आपके वैरायटीज दे रखी है एनसीईआरटी में, एक तो है पूसा स्वर्णिम और पूसा गौरव। पूसा कोमल इसकी ब्रेसिका की वैरायटी नहीं है। काउपी, काउपी की आगे देखिए पूसा स्वर्णिम, पूसा स्वर्णिम काउपी की वैरायटी ना होके किसकी है? मस्टर्ड या ब्रेसिका की है, तो ये भी आपके क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। चिली पूसा सदाबहार लीफ कर्ल के लिए आपके क्या है? रेजिस्टेंट है, तो ये आपके डी जो है वो आपके क्या है? सही है। तो आंसर जो है वो आपके क्या आ जाएगा? डी। डी आपके किसमें दे रखा है? सेकंड ऑप्शन में, तो यहाँ सही आंसर जो होगा वो आपके कौन सा है? सेकंड। देखो 194 देखो सीधी सा है भाई, मैमेलिया जो है अगर अपन ह्यूमन की बात करें तो यहाँ आपके कौन आ जाएगा? कॉर्डेटा आपके क्या है? फाइलम है भाई, यहाँ आपके क्या आ जाएगा? फाइलम कॉर्डेटा, तो यहाँ तो आपके आ जाएगा कॉर्डेटा। मैच आपको करना है। फिर है आपसे पूछ रहा है दूसरा हाउस फ्लाई की आपकी क्लास है तो क्या है? इंसेक्टा। तीसरा अगर अपन बात करें तो मैंगो जो है उसकी फैमिली जो है वो आपके कौन सी है बेटा? एनार्किडिएसी। और वीट जो है उसकी क्लास जो है वो आपकी कौन सी है? मोनोकॉट। तो ऐसा किसमें दे रखा है देख लो, Chordata, Insecta, Anacardiaceae, Monocotyledonae. Chordata, Insecta, Anacardiaceae और मोनोकॉटिलिडोनी। तो आंसर आपके आ जाएगा कौन सा? फर्स्ट। नेक्स्ट बेटा आपके दिया हुआ है 195। 195 का आप देखें दो फिगर्स आपको दे रखे हैं, तो ये सीधी सी बात है, पहला जो फिगर है वो आपके एनसीईआरटी का एजिट है ट्वेल्थ के फर्स्ट चैप्टर का, ये तो है आइसोगैमेट्स ऑफ क्लेडोफोरा। क्लेडोफोरा के आपके क्या हैं? आइसोगैमेट्स हैं, ये तो ये आपके आइसोगैमेट्स हैं किसके? क्लेडोफोरा के। जबकि ये जो दे रखा है वो आपके हिटेरोगैमेट्स हैं आपके किसके? फ्यूकस के। तो ये आपके आइसोगैमेट्स ऑफ क्लेडोफोरा और हिटेरो हिटेरो आपके क्या हैं? गैमेट्स जो हैं वो आपके किसके हैं? ये फ्यूकस के। तो आंसर जो है वो बेटा आपके 195 में कौन सा हो जाएगा? सेकंड। ठीक है, 195 में आपके आंसर आएगा कौन सा बेटा? सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट है 196।
196 में सीधा सा आपको कर्व दिया हुआ है। In above graph relations between species richness and area which rectangle hyperbola at log scale, it shows straight line in which of following area line is more steeper. उपरोक्त ग्राफ में जाति समृद्धि तथा क्षेत्र के बीच में संबंध दर्शाया गया है जो कि आयताकार अतिपरवलय होता है। लघु गुणक पैमाने पर यह संबंध सीधी रेखा को दर्शाता है। निम्न में से किस क्षेत्र में रेखा की ढलान अधिक खड़ी होगी? तो जहां जितनी ज्यादा स्पीसीज डाइवर्सिटी होगी वहां ये रेखा उतनी ही आपके क्या होगी, खड़ी होगी। तो ये आपके क्या है, सबसे ज्यादा खड़ी आपके किसमें होगी, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। किसमें होगी, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट यानी कि आपके क्या है, उष्ण कटिबंधीय आपके वर्षा वन में। तो आपके क्या है, जैसे जैसे आपके डाइवर्सिटी बढ़ती है वैसे वैसे आपके क्या है, ये मोर स्टीपर होती जाती है। तो ये सबसे ज्यादा स्टीपर जो होगी वो होगी उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन में। तो यहाँ आंसर जो आएगा वो बेटा आपके आएगा क्या, थर्ड। नेक्स्ट है आपके select the correct for collect correct formula for lupin plant. तो ल्यूपिन जो है वो आपके किससे रिलेटेड है, लेग्यूम या फैबेसी से, और फैबेसी का फ्लोरल फॉर्मूला आपके क्या है, फर्स्ट ऑप्शन में आपको इंडिकेट कर रखा है। तो यहाँ आपके क्या है, ये आपके क्या हो जाएगा, जाइगोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल है। फिर आप कहोगे कैलिक्स जो है उसमें सेपल फाइव है और ये आपके क्या है, अटैच फॉर्म में है। इधर आप कहोगे क्या, one plus two plus two आपके क्या है, पेटल है। एंड्रोसियम में स्टेमन नौ अटैच है, एक फ्री है। गायनोसियम में आपके ओवेरी जो है सुपीरियर है। इसके अलावा आपके क्या है, कार्पल जो होगा वो आपके एक होगा, और आपके कार्पल जो है वो आपके किसमें, अटैच्ड फॉर्म में आपके क्या रहेगा, प्रेजेंट रहेगा। आ रही है बात समझ में? तो यहाँ आंसर जो जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा, फर्स्ट। तो 197 का भी आंसर आपके क्या होगा बेटा, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो अच्छा सा क्वेश्चन आपके बायोटेक का दिया हुआ है आपको। क्या कह रहा है देखो आपसे, on the basis of given diagram choose incorrect statement. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। Eli Lilly have prepared the sequence of A B and C. ना, सी पेप्टाइड का इन्होंने कोई सीक्वेंस आपके प्रिपेयर नहीं किया था। क्यों? क्योंकि इंसुलिन के मैच्योर होने के लिए आपके क्या है, सी पेप्टाइड चेन जो है वो जरूरी होती नहीं है। नेचुरल इंसुलिन में भी आप कहते हो तो प्रो इंसुलिन में तो सी पेप्टाइड चेन होती है, लेकिन ड्यूरिंग आपके क्या है मैच्योरेशन है, सी चेन को आपके क्या कर दिया जाता है, फ्री कर दिया जाता है। तो पहला स्टेटमेंट ही आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। दूसरा अपन देखें, A and B chains were produced separately and disulphide linkage produced to form Humulin insulin, बिल्कुल सही है। C peptide chain is not present in mature insulin, ये भी सही है। Mature form of human insulin is produced in transgenic E coli through the genetic engineering. तो यहाँ फर्स्ट आपके क्या है, रॉन्ग है, सेकंड भी ठीक है, थर्ड भी ठीक है और फोर्थ भी आपके क्या है, ठीक है। तो यहाँ आंसर जो है वो आपके कौन सा चला जाएगा बेटा, फर्स्ट।
नेक्स्ट अगर अपन चलें 199 पे तो देखो क्या कह रहा है 199, which of the following correctly present represent the manner of replication of DNA. तो ये सीधा सा आपने अच्छी तरह पढ़ रखा है कि जो आपके क्या है स्ट्रैंड 5 टू 3 डायरेक्शन में आपके क्या होता है, ओपन होता है। जैसे ये आपके 5 टू 3 डायरेक्शन में आपके क्या हो रहा है, ओपन हो रहा है, वहां सिंथेसिस आपके क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है, जिसको अपन कहते हैं क्या, लीडिंग स्ट्रैंड। जबकि आपकी जो स्ट्रैंड 3 टू 5 डायरेक्शन में ओपन होता है वहां आपके डिसकंटिन्यूअस आपके सिंथेसिस होता है, जिसको अपन कहते हैं लैगिंग स्ट्रैंड। और लैगिंग स्ट्रैंड पे जो ये फ्रेगमेंट्स बने हैं इनको अपन कहते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट। क्या बोलते हो बेटा इनको आप, ओकाजाकी फ्रेगमेंट। ओके बेटा, लास्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखो हाँ भाई, लास्ट क्वेश्चन आप देखें, when domestic sewage mix the river water, जब घरेलू वाहित मल नदी के साथ मिला दिया जाता है तो small animal like rats will die after the drinking river water. छोटे जंतु जैसे कि चूहे नदी का पानी पीने के बाद में आपके क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। तो क्या ऐसा होगा, क्या नहीं होगा? तो ये आपके क्या है, रॉन्ग है। ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। The increased microbial activity release micronutrients such as iron, बढ़ती हुई सूक्ष्म जीवीय क्रियाविधियां सूक्ष्म पोषक जैसे कि आयरन मुक्त करती हैं, नहीं। The increase microbial activity used up the dissolve oxygen, बिल्कुल सही है, डिजॉल्व ऑक्सीजन का यूज करेंगी तो बीओडी जो होगा वो बेटा आपके क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। The river water is still suitable for drinking as impurities are only about 0.1%। नदी का जल अब भी पीने योग्य है जैसे कि अशुद्धियां केवल 0.1% है ना, केवल 0.1% अशुद्धियां हों तो भी आपके नदी का जल पीने योग्य नहीं रहता। तो यहां सबसे सटीक आंसर जो है वो आपके क्या है, थर्ड है, NEET का आया हुआ ये बेटा आपके क्या है, क्वेश्चन है। तो सारा का सारा पेपर बेटा एक एक क्वेश्चन एनसीईआरटी से लिया गया है, एनसीईआरटी लेवल का पेपर है, सारे अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट हैं, सारी चीजें आपने बहुत अच्छे से मैनेज की होंगी, बहुत अच्छे से सही की होंगी। फिर भी कोई दिक्कत हुई तो आज सॉल्यूशन के जरिए इसको अपन ने क्या कर लिया बेटा, सॉल्व कर लिया है। तो आगे भी आप ऐसे ही लगे रहें, मेजर देते रहें। इसके अलावा आप DCM दें ढंग से, इसके बाद में आपके दंगल टेस्ट सीरीज आ रही है, नो डाउट हम SIKAR को ही नहीं इंडिया को टॉप करेंगे। तो अपन को लानी है क्या, AIR 1। ओके बच्चों, लगे रहें, बढ़िया से टेस्ट दें। Okay, best of luck for your next test. अच्छे से पढ़ें, बढ़िया बॉस के सानिध्य में रह के काम करें, एक अच्छा सा रिजल्ट प्रोड्यूस करें। ओके बेटा, thank you. जय CLC, जय जय CLC.